प्रेम का आदि हो सकता है। प्रेम की कहीं से शुरुआत ज़रूर हो सकती है, परंतु प्रेम का कहीं पर भी समापन नहीं होता, अंत नहीं होता। क्या कभी कोई यह कह सकता है कि वह किसी व्यक्ति से एक निश्चित समय तक के लिए ही प्रेम करेगा? बिल्कुल भी नहीं। प्रेम को कभी भी ऐसे बंधन में नहीं बांधा जा सकता। कबीरदास ने क्या गजब की बात लिखी है। अकथ कहानी प्रेम की कछु कही ना जाए, गूंगा केरी सरकरा खाए बैठ मुस्काए। प्रेम इतना विशाल है कि उसे व्यक्त नहीं किया जा सकता, उसे शब्दों में समेटना संभव ही नहीं। जैसे गूंगे व्यक्ति के पास अपनी कोई भाषा नहीं होती, परंतु जब वह मीठे का स्वाद ले रहा होता है तब उस स्वाद का पता उसकी मुस्कान से ही चल जाता है। ठीक यही स्थिति प्रेम की होती है। प्रेम में आपकी जुबान मौन हो जाती है। प्रेम को किसी औपचारिकता की आवश्यकता ही नहीं होती। प्रेम तो स्वयं अनौपचारिक है। फिर भी प्रेम को व्यक्त करने की एक छोटी सी कोशिश है ये प्लेलिस्ट। इसमें हम देखेंगे क्यों प्रेम में सबसे ज़रूरी होता है मीनिंगफुल कॉन्वर्सेशंस, अर्थात अर्थपूर्ण बातचीत का होना। एक टेड टॉक के ज़रिए जानेंगे why you are going to marry the wrong person, क्यों आप किसी गलत आदमी के साथ ही शादी करने वाले हैं। बात करेंगे सूफी फिलॉसफी के अनुसार प्रेम की परिभाषा की और 40 रूल्स ऑफ लव की। देखेंगे प्रेम हो जाए इसके लिए तैयार किए गए 32 सवालों की एक लिस्ट को, और जानेंगे जीवन विद्या फिलॉसफी के अनुसार प्रेम के लिए ज़रूरी 8 प्रकार के इमोशंस को। आपके मन में किसी भी वीडियो पर कोई विचार आते हैं तो आप कमेंट में उसे लिख सकते हैं या फिर अपनी डायरी में भी। आप अपने विचार अगर हमसे शेयर करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए mail आईडी पर हमें मेल कर सकते हैं।